Welcome once again. मैं आपका फ्रेंड असीम शुक्ला एक बार आपका फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, मैं एक सर्टिफाइड एनएलपी और लॉ ऑफ अट्रैक्शन कोच हूँ और आज की डिस्कशन में सबकॉन्शियस माइंड की इनफाइनाइट पावर्स के बारे में आपको बताऊंगा। इसमें आगे डिस्कशन करूं उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताना चाहता हूं जो जब हमारे देश में लॉकडाउन लागू हुआ था उस दरमियान की है। ये कहानी एक पंद्रह साल की लड़की जिसका नाम ज्योति कुमारी है उसके बारे में है। ज्योति कुमारी अपने पिता की सहायता करने के लिए बिहार के एक छोटे से गांव से आई थी और गुरुग्राम में जहां उसके पिताजी रहते थे वहां पे पहुंची थी। लेकिन लॉकडाउन हो गया कोरोना की वजह से और उसके पिताजी जो है वो धन नहीं कमा पा रहे थे उस समय, क्योंकि लॉकडाउन था, वो ऐसा कुछ काम नहीं कर पा रहे थे जिससे उनकी जीविका जो है वो गुरुग्राम में चल पाए। वो अपनी जो है लाइवलीहुड जो है वहाँ गुरुग्राम में नहीं कर पा रहे थे इस कोरोना के लॉकडाउन की वजह से। इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि अब उन्हें अपने गांव में ही जाना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, उस समय ज्योति कुमारी के पिताजी की जो एक टांग थी वो चोटिल थी और वो जो है चल पाने में सक्षम नहीं थे। इसलिए ज्योति कुमारी ने डिसाइड किया कि वो साइकिल पर ही अपने पिताजी को बैठाकर गुरुग्राम से अपने बिहार के गांव में तक जाएगी। और दोस्तों, ये एक असंभव सा दिखने वाला काम उस पंद्रह साल की बच्ची ज्योति कुमारी ने पूरा कर दिया। वो रोज़ जो है पैदल, रोज़ जो है पैडल मारते हुए अपने पिताजी को गुरुग्राम से बिहार तक ले गई। मई के दिन थे वो और करीब डेढ़ सौ किलोमीटर प्रतिदिन के प्रतिदिन चलने के बाद वो अपने गांव पहुंची थी। दोस्तों, ये एक असंभव सा दिखने वाला कार्य है कि एक पंद्रह साल की छोटी बच्ची जो है वो साइकिल पर अपने पिताजी को बैठाकर गुरुग्राम से लेके बिहार के एक छोटे से गांव में जो पंद्रह सौ किलोमीटर दूर है ले जाएगी। ये दिखने में और सोचने में अकल्पनीय है, लेकिन दोस्तों ये उसने पूरा कर दिया। ये असंभव सा दिखने वाला लक्ष्य उसने पूरा कर दिया, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे उसके सबकॉन्शियस माइंड ने और उसकी Heart Consciousness ने मिलके उससे ये काम करवा दिया। अब मैं डिस्कशन करूंगा कि ये ये पावर क्या है। जब भी कोई असंभव सा दिखने वाला कार्य हो और उस कार्य को करने के लिए आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन ना हो, तब ये हार्ट जो है, तब ये जो काम है वो आप पूरी दिल से वो दिल से जुड़ जाता है आपके। और जब वो कार्य आपके दिल से जुड़ जाता है और सबकॉन्शियस माइंड से भी जुड़ जाता है, तो फिर कोई भी असंभव सा कार्य हो वो आप जीवन में उसको पूरा कर सकते हैं।
एक बार मैं फिर से आपको बताऊंगा कि कार्य को छोटा नहीं होना चाहिए, कार्य जो है बहुत बड़ा होना चाहिए और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होना चाहिए। यहाँ पे ये चीज़ बहुत अनिवार्य है। अगर आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन होगा तो फिर आपका जो लॉजिकल माइंड है वो फिर आपसे इस काम को नहीं करवाएगा, फिर वो तरह तरह के दूसरे बहाने बताएगा और फिर वो आप इस काम को नहीं कर पाएंगे। इसलिए दोस्तों, जो बड़ा काम आप करना चाहते हैं उसके बारे में आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होना चाहिए। तब ये कार्य जो है, तब इस कार्य को करने की जो आपकी ललक है वो आपके हार्ट से, आपके हृदय से जुड़ जाएगी और फिर आपके हृदय की कॉन्शियसनेस जो चेतना है और जो आपका सबकॉन्शियस माइंड है वो मिल करके आपसे इस अकल्पनीय घटना को, अकल्पनीय गोल को आपसे करवा करवा पाएगा। दोस्तों, अगर आप किसी बड़ी बीमारी से जूझ रहे हैं तब आप अपने को, अब आपको इससे बाहर निकलना है तो आपको ये जो बीमारी से बाहर निकलने की जो अवस्था है उसको आपको अपने हार्ट से जोड़नी होगी। अपने हृदय को बताना होगा कि मेरा जीवन कितना महत्वपूर्ण है, मैं अपने परिवार के लिए, अपने सोसाइटी के लिए, अपने जान पहचान वाले लोगों के लिए कितना इम्पोर्टेंस रखता हूँ। मेरे होने की वजह से उन लोगों को संबल मिलेगा, उन लोगों को सहारा मिलेगा। मैं अपने परिवार वालों और सोसाइटी के लिए जीवन में कुछ कर पाऊँगा यदि मैं स्वस्थ हो पाऊँगा। दोस्तों, ऐसा संकेत जब आप अपने हृदय को देंगे तो हृदय से अभूतपूर्व हीलिंग शक्ति निकलेगी जो आपके सबकॉन्शियस माइंड के साथ जुड़ के आपके आपके शरीर में उस जो है बड़ी से बड़ी बीमारी को भी हील करने की शक्ति रखती है। दोस्तों, ये Heart Consciousness बहुत ज़रूरी है। जब भी आप अपना कोई बड़ा लक्ष्य अपने हृदय से जोड़ेंगे और फिर हृदय जो है वो आपके सबकॉन्शियस माइंड से जोड़ देगा, तो आप यदि कोई भी ऐसा लक्ष्य है जो आपके लिए बहुत अभी दुर्गम दिख रहा है, आपको लग रहा है कि आप ये अचीव नहीं कर पाएंगे, वो आप सहजता से कर सकते हैं। जैसा मैंने डिस्कस किया, अगर आपकी कोई बड़ी बीमारी है तो आप इसको हील कर सकते हैं, या आप बिजनेस में हैं, आप सेल्स में हैं, तो आप ये मत समझिए कि आप जो है ये किसी कंपनी के लिए सेल्स कर रहे हैं या किसी सेल्स के लिए ही सेल्स कर रहे हैं या अपनी तनख्वाह के लिए सेल्स कर रहे हैं, बल्कि आप उसमें अपने हृदय को जोड़िए और बोलिए कि ये जो हम नौकरी कर रहे हैं, जो हम सेल्स कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारे बच्चों की फ़ीस हम भर सकें, हमारे बच्चे जो हैं वो अच्छे से पढ़ाई कर सकें और अच्छे से अपना जीवन व्यतीत कर सकें। हम अपने परिवार को सपोर्ट करने के लिए इस आजीविका को कर रहे हैं। और देखिएगा, जब आप अपने इस लक्ष्य को अपने हार्ट के साथ जोड़ लेंगे तब फिर आपको कोई भी दिक्कत सामने नहीं आएगी।
तो दोस्तों, ये एक इंपॉर्टेंट टिप थी, एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन था सबकॉन्शियस माइंड की पावर में के बारे में जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता था। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक और शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाले समय पे हम और भी ऐसे इंपॉर्टेंट डिस्कशंस कर सकें। अंत में आपका धन्यवाद करता हूँ कि आपने समय निकाल के इस महत्वपूर्ण चर्चा को सुना। Thank you very much.